नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सुंदरता में चार चांद लगाने वाली मेहंदी गुर्दे के रोग और हाई B.P जैसी बीमारियों के लिए भी रामबाण इलाज होती है। मेहंदी किसको नहीं पसंद होती है? अपनी सुंदरता को बढ़ाने के लिए हम मेहंदी को हाथों और बालों में भी लगाते हैं। मेहंदी जिसे हिना भी कहते हैं, दक्षिण एशिया में प्रयोग किया जाने वाला शरीर को सजाने का एक साधन होता है। लेकिन क्या आपको पता है, इसके अलावा ये हमारे स्वास्थ्य को भी बेहतर बनाती है। जी हाँ, आपकी सुंदरता में चार चांद लगाने वाली ये मेहंदी आपकी इन बीमारियों के लिए भी रामबाण है। लोगों को अक्सर गुर्दे के रोग से परेशान होते हुए देखा गया है। यदि आपको भी ये समस्या है तो आधा लीटर पानी में 50 ग्राम मेहंदी के पत्तों को पीसकर डाल लीजिए। फिर इस पानी को उबाल लीजिए और छान कर पीजिए। ऐसा नियमित रूप से करने से आपको गुर्दे के रोग में आराम मिलेगा। इस भाग दौड़ भरी लाइफ में हर कोई सिर दर्द जैसी समस्या से परेशान है। अगर आप भी माइग्रेन के दर्द से परेशान हैं तो सोने से पहले 200 ग्राम पानी में 100 ग्राम मेहंदी के पत्तों को कूटकर भिगो लें। रात भर भींगने के बाद इसके पानी को छान कर निकाल लें और पी लें। इससे आपको माइग्रेन की समस्या से छुटकारा मिलेगा। अगर आप किसी भी तरह के चर्म रोग से पीड़ित हैं तो मेहंदी के पेड़ की छाल आपके लिए काफ़ी मददगार साबित हो सकती है। मेहंदी के पेड़ की छाल को पीसकर काढ़ा बना लें, फिर इसका सेवन लगभग एक महीने तक करें। ध्यान रहे, जब तक आप इस प्रक्रिया को करें तब तक नहाने में साबुन का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। हाई B.P की समस्या इन दिनों किसी भी उम्र के लोगों को हो ही जाती है। आप मेहंदी के पत्तों को पीसकर अपने हाथों और तलवों पर लगाएं, ये आपको हाई B.P से मुक्त कर देगा। घुटनों या जोड़ों में दर्द की समस्या होने पर मेहंदी और अरंडी के पत्तों को बराबर मात्रा में पीस लें और इस मिश्रण को हल्का सा गर्म करके घुटनों पर लेप करें। इस प्रक्रिया को कुछ देर करने से आपको काफ़ी आराम मिलेगा। लोग अक्सर नाखूनों को स्वस्थ रखने के बारे में भूल जाते हैं, लेकिन नाखूनों के नीचे के कट अल्स और संस्थान संक्रमण और बैक्टीरिया की उपस्थिति के लिए प्रमुख स्थान होते हैं। इसीलिए हिना के साथ अपने नाखूनों का इलाज एक बहुत ही अच्छा विचार है। हिना की पत्तियों को पानी में उबाल लें और उस पानी को ठंडा करके पिएं। इससे नाखूनों को टूटने से रोकने, सूजन को कम करने में मदद मिलती है। नाखूनों पर हिना का पेस्ट लगाने से जलन, दर्द और संक्रमण दूर हो जाता है।
पाँच से दस ग्राम हिना के पत्ते और पाँच से दस ग्राम किशमिश को मिक्स करके एक बारीक पेस्ट तैयार करें। रात में भोजन के बाद 10 से 20 ग्राम की खुराक के साथ कब्ज को नियंत्रित किया जा सकता है। एक मुट्ठी हिना और एक मुट्ठी आंवला को 10 ग्राम जीरा के साथ मिलाया जाता है। यह अजीब गंध को ढकने में मदद करता है। इस मिश्रण से ताज़ा रस निकालें और उसे छानकर एक से पंद्रह मिलीलीटर की खुराक में सुबह खाली पेट मीठे छाछ के साथ सेवन करें। यह उपाय पीलिया में राहत देता है। वैसे तो हिना की अधिकांश किस्में पूरी तरह से सुरक्षित और गैर विषैली होती हैं, लेकिन काली हिना में कुछ एक एलर्जीजनक क्षमताएं होती हैं। कुछ लोगों को इसके उपयोग से त्वचा पर चकत्ते और आंतरिक रूप से असुविधा हो सकती है। अपनी सामान्य दिनचर्या के लिए किसी भी नए हर्बल उपाय को जोड़ने से पहले अपने औषधीय विशेषज्ञ से सलाह जरूर लेना चाहिए। साथ ही हेयर डाइज जो कि हिना का दावा करती है, उनमें अन्य रसायनों का उपयोग भी होता है जो कि संवेदनशील त्वचा वाले लोगों के लिए अच्छे नहीं होते हैं, इसीलिए लेबल को सावधानी पूर्वक पढ़ें। 10 टू 15 मिलीलीटर पत्तियों के ताज़ा रस को 3 टू 5 ग्राम चीनी और 10 टू 15 मिलीलीटर दुर्वा के ताज़ा रस के साथ मिक्स करें। इस मिश्रण को 15 मिलीलीटर की खुराक दिन में दो बार लें। यह पेशाब को करने में कठिनाई और जलन से मुक्ति प्रदान करती है, यानी कि ये आपके मूत्र विकार को ठीक करने के लिए बेहद ही एक कारगर दवा है। तो दोस्तों, देखा आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए लेकर के आए थे मेहंदी से जुड़े हुए फ़ायदे और उसकी जानकारियाँ। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।